Hello everyone, welcome to technofino. दोस्तों, recently SBI Card और Reliance ने मिलके दो co-branded credit card launch किया है। आज इस video में हम लोग इन दो कार्ड के बारे में बात करेंगे, इन दोनों कार्ड के फीचर, बेनिफिट और charges के बारे में बात करेंगे और video के एंड में इन दोनों कार्ड के बारे में मेरा ओपिनियन। Reliance SBI के जो दो कार्ड हैं, इन दोनों कार्ड के welcome benefit के बारे में बात करें तो प्राइम वेरिएंट का जो कार्ड है, इस कार्ड को लेने के बाद, इस कार्ड के फीस पे करने के बाद आपको थ्री थाउजेंड रुपीज़ का Reliance रिटेल ब्रांड वाउचर आपको मिल जाएगा। और जो Reliance SBI Card है, नॉर्मल कार्ड, उसमें आपको फीस पे करने के बाद फाइव हंड्रेड रुपीज़ का Reliance रिटेल वाउचर आपको मिल जाएगा। ये जो दो वाउचर है, इसको आप Reliance के जो ब्रांड है ऑफलाइन स्टोर पे आप रिडीम कर पाएंगे। इन दो कार्ड के मेन बेनिफिट के बारे में बात करें तो lounge access बेनिफिट आपको Reliance SBI Card पे नहीं मिलेगा और जो Reliance SBI Prime Card है उस पे आपको डोमेस्टिक एयरपोर्ट में दो lounge access मिल जाएगा पर क्वार्टर, इंटरनेशनल एयरपोर्ट में आपको चार lounge access मिल जाएगा पर ईयर, पर मैक्सिमम एक क्वार्टर में दो lounge access आपको वैसे मिल सकता है। मूवी बेनिफिट के बारे में बात करें तो Reliance SBI Card पे आपको कोई भी मूवी बेनिफिट नहीं मिलेगा। जो Reliance SBI Prime Card है उसमें आपको बुक माई शो से एक टिकट बुक करने पे टू फिफ्टी रुपीज का डिस्काउंट मिल जाएगा और एक महीने में आपको एक बार मैक्सिमम ये डिस्काउंट मिलेगा। फ्यूल सरचार्जेस वेवर के बारे में बात करें तो इन दोनों कार्ड को यूज करके India के कोई भी फ्यूल स्टेशन पे जाके अगर आप फ्यूल डलवाते हो तो वन परसेंटेज का फ्यूल सरचार्जेस वेवर आपको मिल जाएगा। आपका minimum transaction value five hundred rupees, maximum four thousand rupees के अंदर होना होगा और मैक्सिमम सरचार्जेस वेवर आपको एक स्टेटमेंट साइकिल में वन हंड्रेड रुपीज का मिल सकता है। रिवार्ड सिस्टम के बारे में बात करें तो Reliance SBI Card पे आपको एवरी हंड्रेड रुपीज Reliance के जो रिटेल स्टोर है वहां पे स्पेंड करने पर फाइव रिवार्ड पॉइंट मिल जाएगा। अगर आप यूपीआई के वाया पेमेंट करते हो Reliance स्टोर पे तो आपको ये जो फाइव एक्स रिवार्ड पॉइंट है वो आपको नहीं मिलेगा। इस कार्ड को यूज करके डाइनिंग और मूवी पे आप जितने भी स्पेंड करेंगे एवरी हंड्रेड रुपीज स्पेंड करने पे आपको पांच रिवार्ड पॉइंट मिल जाएगा। बाकी सारे रिटेल स्पेंडिंग पे आपको एवरी हंड्रेड रुपीज स्पेंड करने पे एक रिवार्ड पॉइंट मिल जाएगा। Fuel, property rent payment, wallet loading, इसमें आपको कोई भी रिवार्ड पॉइंट नहीं मिलेगा। और वन रिवार्ड पॉइंट का वैल्यू आपको मिल जाएगा ट्वेंटी फाइव पैसा। और ये जो रिवार्ड पॉइंट है वो आप Reliance के जो रिटेल, अ, वाउचर है वहां पर रिडीम कर सकते हो। तो फाइव एक्स कैटेगरी में आपको रिवार्ड पॉइंट मिलता है one point two five percentage का, वन एक्स कैटेगरी में आपको मिल जाएगा जीरो पॉइंट टू फाइव परसेंटेज का।
अब बात करते हैं Reliance SBI prime credit card के रिवार्ड सिस्टम के बारे में। तो इस कार्ड को यूज़ करके Reliance के जो रिटेल स्टोर है वहाँ पे आप जितने भी स्पेंडिंग करेंगे एवरी हंड्रेड रुपीज स्पेंड करने पे आपको टेन रिवार्ड पॉइंट मिल जाएगा। यूपीआई के वाया पेमेंट करने पर आपको टेन एक्स रिवार्ड पॉइंट नहीं मिलेगा। Dining, movies, entertainment, domestic airline और इंटरनेशनल स्पेंड, यहाँ पे आप जितने भी स्पेंड करेंगे एवरी हंड्रेड रुपीज स्पेंड करने पे आपको पाँच रिवार्ड पॉइंट मिल जाएगा। बाकी सारे स्पेंडिंग पे आपको एवरी हंड्रेड रुपीज स्पेंड करने पर दो रिवार्ड पॉइंट मिल जाएगा। फ्यूल और रेंट पेमेंट, वॉलेट लोडिंग, इसमें आपको कोई भी रिवार्ड पॉइंट नहीं मिलेगा। रिवार्ड पॉइंट का वैल्यू सेम है, one reward point equal to twenty five पैसा, और आप Reliance रिटेल जो वाउचर है वहां पे आपके रिवार्ड पॉइंट को रिडीम कर सकते हो। तो टेन एक्स कैटेगरी में आपको रिवार्ड रेट मिल जाएगा टू पॉइंट फाइव परसेंटेज का, फाइव एक्स में मिलेगा आपको वन पॉइंट टू फाइव परसेंटेज का, और टू एक्स में मिल जाएगा आपको जीरो पॉइंट फाइव परसेंटेज का। माइलस्टोन बेनिफिट के बारे में बात करें तो Reliance SBI Card पे आपको एनुअल माइलस्टोन देखने को मिल जाएगा तीन। ट्वेंटी फाइव थाउजेंड स्पेंड करने पर आपको मिल जाएगा फाइव हंड्रेड रुपीज़ का Reliance retail voucher, reward rate होता है टू परसेंटेज का। फिफ्टी थाउजेंड स्पेंड करने पर आपको मिलेगा सेवन हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़ का Reliance रिटेल वाउचर। एटी थाउजेंड अगर आप स्पेंड करते हो तो आपको Reliance रिटेल वाउचर मिल जाएगा वन थाउजेंड रुपीज़ का। Reliance SBI prime card पे भी आपको तीन एनुअल माइलस्टोन देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप इस कार्ड को यूज़ करके सेवेंटी फाइव थाउजेंड स्पेंड करते हो, वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ का Reliance रिटेल वाउचर आपको मिल जाएगा। वन पॉइंट फाइव लाख स्पेंड करने पर टू थाउजेंड टू हंड्रेड and fifty rupees का वाउचर आपको मिल जाएगा। थ्री थाउजेंड रुपीज़ स्पेंड करने पे आपको फाइव थाउजेंड रुपीज़ का Reliance रिटेल वाउचर मिल जाएगा। इन दोनों क्रेडिट कार्ड के charges के बारे में बात करें तो Reliance SBI Card का एनुअल फीस होगा four double nine plus G S T. अगर आप इस कार्ड को यूज करके एक साल में वन लाख या फिर उसके ऊपर स्पेंड करेंगे तो आपको एनुअल charges वापस मिल जाएगा। Reliance SBI prime card का एनुअल charges है two triple nine plus G S T और अगर आप इस कार्ड को यूज करके एक साल में थ्री लाख या फिर उसके ऊपर स्पेंड करेंगे तो आपको एनुअल फीस वापस मिल जाएगा। इन दोनों क्रेडिट कार्ड के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और इन दोनों कार्ड के लिए आप कैसे अप्लाई कर सकते हो उसके बारे में बात करें तो आपको इंडियन रेसिडेंट होना होगा। आपका एज मिनिमम 21 ईयर, मैक्सिमम 60 तक हो सकता है। आप सेल्फ एम्प्लॉयड या फिर सैलरीड कुछ भी हो सकते हो, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और इनकम कितना चाहिए उसके ऊपर कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं है, पर अगर आपके पास सिक्स लाख रुपीज़ का आईटीआर या फिर इनकम है एनुअली तो आपको ये कार्ड मिल सकता है। ऑनलाइन आप इन दोनों कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। अगर आप ऑफलाइन अप्लाई करना चाहते हो तो पॉसिबल है, आपको ब्रांच विजिट करना होगा या फिर एजेंट को कांटेक्ट करना होगा। दोस्तों SBI Card और Reliance का ये जो दो co-branded कार्ड है ये उन लोगों के लिए अच्छा है जो लोग Reliance के जो ब्रांड है उनके स्टोर है वहां से रेगुलरली शॉपिंग करते हैं।
इन दोनों क्रेडिट कार्ड के मेन बेनिफिट है Reliance के डिफरेंट ब्रांड पे जो डिस्काउंट इस कार्ड को यूज़ करके मिल जाता है वो वो बहुत ही बढ़िया बेनिफिट है मेरे ओपिनियन में। आपको इन दोनों क्रेडिट कार्ड पे अच्छा माइलस्टोन बेनिफिट भी देखने को मिल जाता है। पर इन दोनों कार्ड के जो कोर रिवार्ड सिस्टम है, जो रिवार्ड रेट है, वो मेरे ओपिनियन में अच्छा नहीं है। charges के हिसाब से अगर हम बात करें तो कोर रिवार्ड रेट आपको अच्छा नहीं मिलेगा, पर जो डिस्काउंट आपको मिल जाता है वो इन कार्ड का मेन बेनिफिट है। तो उस हिसाब से भी ये कार्ड अच्छा है। और वैसे भी जो ज्वाइनिंग charges आप इन दोनों कार्ड के लिए पे करते हैं उसका पूरा अमाउंट आपको Reliance रिटेल गिफ्ट वाउचर के तौर पे बैक मिल जाता है। तो इफेक्टिवली आप बस जीएसटी जो होता है charges के ऊपर वो पे करते हैं इन दोनों कार्ड के लिए, तो उस हिसाब से भी ये कार्ड सही है। और मेरे ओपिनियन में जो लोग Reliance के जो डिफरेंट ब्रांड है वहाँ पे रेगुलरली शॉपिंग करते हैं उनके लिए इन दोनों कार्ड में से कोई एक कार्ड के लिए जाना सही रहेगा। पर अगर आप Reliance के जो ब्रांड है वहाँ पे शॉपिंग नहीं करते या फिर रेगुलरली शॉपिंग नहीं करते तो इन दोनों कार्ड में से कोई भी क्रेडिट कार्ड आपके लिए सही नहीं होगा। तो बस आपको डिसाइड करना है कि आपका रिक्वायरमेंट क्या है और उसके हिसाब से दोनों कार्ड में से कोई एक क्रेडिट कार्ड आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपका Reliance के ब्रांड पे शॉपिंग ज़्यादा है तो आप जो हायर वेरिएंट कार्ड है उसके लिए जा सकते हैं। अगर आपका शॉपिंग कम है तो आप लोअर वेरिएंट कार्ड के लिए जा सकते हैं। पर अगर आपका Reliance के ब्रांड पे शॉपिंग नहीं है तो दोनों कार्ड में से कोई भी क्रेडिट कार्ड के लिए जाना आपके लिए सही नहीं होगा। तो दोस्तों बस ये था आज का वीडियो। मुझे आशा है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखें, क्योंकि ऐसा ही इंटरेस्टिंग और वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाता रहूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।